साल 1979 महीना अप्रैल का था। दिल्ली की सर्दी उस साल भी थोड़ा पहले ही विदा ले चुकी थी और गर्मी ने पैर पसारने शुरू कर दिए थे। लुटियंस दिल्ली के अपने बंगले से निकल रहे atal bihari vajpayee समझ गए थे कि घर से निकलने में उन्हें देरी हो गई है। तब atal bihari vajpayee विदेश मंत्री थे, प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई थे। प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई ने अपने कैबिनेट के 4 टॉप मंत्रियों की एक मीटिंग साउथ ब्लॉक में बुलवाई थी। वाजपेयी इसी मीटिंग के लिए जा रहे थे और वो जाते समय ही उन्हें समझ आ चुका था कि मीटिंग बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन उन्हें देरी हो गई है। इमरजेंसी के बाद इंदिरा गांधी सत्ता से जा चुकी थी, जनता पार्टी की सरकार बनी थी। वैसे तो देसाई बतौर प्रधानमंत्री अपना कार्यकाल भी पूरा नहीं कर सके, लेकिन अपने छोटे से कार्यकाल में उन्होंने एक बेहद अहम फैसला लिया जिसकी वजह से आगे चलकर भारत परमाणु बम बना सका। और इस फैसले का संबंध उसी मीटिंग से है जिसके लिए विदेश मंत्री वाजपेयी लेट हो रहे थे। रक्षा मंत्री बाबू जगजीवन राम अपनी ट्रेड मार्का गांधी टोपी को संभालते हुए साउथ ब्लॉक में दाखिल हो रहे थे। वित्त मंत्री चौधरी चरण सिंह साउथ ब्लॉक में पहले ही आ चुके थे और गृह मंत्री एच.एम. पटेल, जिनका पूरा नाम हीरू भाई मुलजी भाई पटेल, प्रधानमंत्री के दफ्तर का दरवाजा खोल अंदर दाखिल हुए तो उन्होंने प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई को अपनी जगह पर बैठे देखा। वो अपने साथी मंत्रियों के आने का इंतजार कर रहे थे। गृह मंत्री एच.एम. पटेल चुपचाप एक कुर्सी खींचकर जम गए। आज की मीटिंग में एक और बात हुई जो इशारा करती है कि बात कुछ खास है। आमतौर पे प्रधानमंत्री जब कैबिनेट की बैठक बुलाते हैं तो उनसे विषय के बारे में बता दिया जाता है ताकि वो अपने सेक्रेटरीज को लेकर के आए, लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ। खैर, वाजपेयी की एम्बेसडर कार साउथ ब्लॉक के गेट पर पहुंची और वो लपक के लाल पत्थर वाली इमारत में दाखिल हुए। तेज कदमों से चलते हुए कुछ ही मिनटों में प्रधानमंत्री दफ्तर में दाखिल हो गए। उन्होंने देखा कि प्रधानमंत्री और उनके बाकी के 3 साथी मंत्री पहले से कमरे में बैठे हुए हैं। वाजपेयी जैसे ही अपने जगह पर बैठे, प्रधानमंत्री देसाई सीधे मुद्दे पर आ गए। प्रधानमंत्री ने यह बैठक इसलिए बुलाई थी ताकि वो अपने टॉप के 4 मंत्रियों के साथ ये चर्चा कर सके कि देश के न्यूक्लियर प्रोग्राम के साथ सरकार आगे क्या करे। ये हमने जैसे ही ये बात कही तो सामने बैठे मंत्रियों के चेहरे पर चिंता और आगे और क्या के भाव उतर गए। पीएम ने अपनी बात की पुष्टि के तौर पर एक रिपोर्ट अपने मंत्रियों की तरफ बढ़ा दी। इस रिपोर्ट की फाइंडिंग में साफ साफ लिखा हुआ था कि पाकिस्तान, जो कि हमारा पड़ोसी मुल्क है, न्यूक्लियर बम बनाने में केवल एक स्क्रू ड्राइवर भर पीछे है। मतलब समझिए, ये रिपोर्ट ये कह रही कि पाकिस्तान न्यूक्लियर बम बनाने वाला है और इस पे पीएमओ में बैठक हो रही थी। रिपोर्ट देखने के बाद देसाई के चारों मंत्रियों को माजरे का बड़ा हिस्सा समझ में आया, क्योंकि वो सब इस तथ्य को तो जानते ही थे कि देसाई पुराने गांधीवादी हैं और वो न्यूक्लियर बम बनाने के खिलाफ ही नहीं है, बल्कि इस विषय पे चर्चा करना भी उन्हें पसंद नहीं था। तो साहब, अब आप उस रिपोर्ट की गंभीरता और रिपोर्ट तैयार करने वाले के बारे में अंदाजा लगाइए कि प्रधानमंत्री जिस काम को नहीं करना चाहते थे, वो जो रिपोर्ट थी जो सामने पेश की गई थी, उसकी जो फाइंडिंग सामने आई थी, उस रिपोर्ट ने प्रधानमंत्री को अपने मंत्रियों के साथ उसी विषय पे चर्चा करने के लिए मजबूर कर दिया। जिस रिपोर्ट से इतना कुछ हो रहा था उसे भारत सरकार के ज्वाइंट इंटेलिजेंस कमेटी के मौजूदा चेयरमैन के सुब्रमण्यम साहब ने तैयार की थी। के सुब्रमण्यम साहब के ही लड़के हैं एस जयशंकर, जो अभी हमारे देश के विदेश मंत्री हैं, पहले सिविल सेवा में थे। खैर, के सुब्रमण्यम जी के बारे में कभी आगे विस्तार से बात की जाएगी। बहुत दिलचस्प अधिकारी रहे, बहुत बड़ा योगदान इनका रहा हमारे देश के सुरक्षा मामलों में। बंद दरवाजे के अंदर रिपोर्ट पर चर्चा शुरू हुई। बाहर सुब्रमण्यम साहब की बेचैनी बढ़ती जा रही थी कि अंदर प्रधानमंत्री क्या फैसला लेने वाले हैं, वो भी न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेकर के प्रधानमंत्री का रुख पहले से जानते थे। खैर, मीटिंग 1.5 घंटे बाद खत्म हुई और अंदर से कैबिनेट सेक्रेटरी निर्मल मुखर्जी बाहर निकले। अब यहाँ निर्मल मुखर्जी और के सुब्रमण्यम साहब में जो बातचीत हुई वो सुनिए। के सुब्रमण्यम ने कैबिनेट सेक्रेटरी से पूछा कि अंदर क्या क्या हुआ। मुखर्जी ने तपाक से जवाब दिया, यही कि हम अपनी कोशिशें जारी रखेंगे, हमें अपनी कोशिशें जारी रखनी चाहिए। एक पल के लिए के सुब्रमण्यम साहब ने राहत की सांस ली, लेकिन अगले ही पल उन्होंने दूसरा सवाल किया, क्या ये सर्वसम्मति से लिया गया फैसला था? मुखर्जी साहब ने कहा, नहीं, ये फैसला 3-2 से लिया गया है। इसका मतलब समझिए, प्रधानमंत्री ने अपने मंत्रियों से चर्चा की, चर्चा के बाद वोटिंग हुई और वोटिंग में 2 के मुकाबले 3 मतों से उस दिन यह फैसला हुआ कि देश का न्यूक्लियर प्रोग्राम चलता रहेगा। ये बड़ा फैसला था क्योंकि प्रधानमंत्री बनने के बाद पीएम देसाई 2 दिन के लिए अमेरिका गए थे और बोल आए थे कि भारत न्यूक्लियर बम नहीं बनाएगा। खैर, एक सिविल सेवा अधिकारी के सुब्रमण्यम की रिपोर्ट ने प्रधानमंत्री को वो करने के लिए मजबूर कर दिया जो वो नहीं करना चाह रहे थे, जो नहीं करने का वो प्लान कम से कम बना रहे थे। लेकिन यहाँ के सुब्रमण्यम के मन में अभी ये चल रहा था कि प्रधानमंत्री के कमरे में उनके 4 मंत्री थे और प्रधानमंत्री खुद थे। प्रधानमंत्री की समझ को तो वो जानते हैं कि वो न्यूक्लियर प्रोग्राम के खिलाफ ही वोट करेंगे अगर वोटिंग हुई तो, लेकिन ये दूसरा व्यक्ति कौन था, दूसरा मंत्री कौन था जिसने न्यूक्लियर प्रोग्राम रोकने के लिए वोटिंग की? के सुब्रमण्यम साहब ने इस बारे में फिर से सीधा कैबिनेट सेक्रेटरी मुखर्जी से सवाल पूछ लिया। कैबिनेट सेक्रेटरी मुखर्जी ने सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया और उल्टे के सुब्रमण्यम साहब से पूछ लिया कि वो बताएं कि उनके मुताबिक दूसरा व्यक्ति कौन है। अब ये सवाल जवाब यहाँ चल रहा है, बड़ा दिलचस्प है। के सुब्रमण्यम ने चौधरी चरण सिंह का नाम लिया क्योंकि वो रक्षा मंत्री बाबू जगजीवन राम, गृह मंत्री HM Patel और विदेश मंत्री atal bihari vajpayee के बारे में आश्वस्त थे कि इन तीनों ने तो पक्ष में ही वोट किया था। के सुब्रमण्यम साहब को लग रहा था कि चौधरी चरण सिंह ने खिलाफ में वोट किया होगा और प्रधानमंत्री ने भी खिलाफ में वोट किया होगा। तो अब यहां समझ लीजिए, के सुब्रमण्यम जो कि सिविल सेवा अधिकारी थे, तब भारत सरकार के ज्वाइंट इंटेलिजेंस कमेटी के चेयरमैन थे और सबसे बड़ी बात कि उनकी अभी अभी पेश की गई एक रिपोर्ट से पीएमओ में मीटिंग हुई है, प्रधानमंत्री देसाई को अपना पक्ष बदलना पड़ा है और यहां वो सुब्रमण्यम साहब उस मंत्री को, उस दूसरे व्यक्ति को पहचानने में गच्चा खा गए जिन्होंने प्रधानमंत्री के कमरे में अभी अभी न्यूक्लियर प्रोग्राम के खिलाफ वोटिंग की है। पहले व्यक्ति के तौर पे तो उन्होंने देसाई को पहचाना, प्रधानमंत्री को पहचाना, जो कि वो सही थे, उनकी पहचान उन्होंने सही सही की, लेकिन दूसरी व्यक्ति के तौर पे उन्होंने चौधरी चरण सिंह का नाम लिया था। लिहाजा कैबिनेट सेक्रेटरी मुखर्जी ने उनसे कहा कि आप गलत हैं, खिलाफ में वोट करने वाले दूसरे मंत्री चौधरी चरण सिंह नहीं बल्कि विदेश मंत्री atal bihari vajpayee हैं।
कैबिनेट सेक्रेटरी मुखर्जी के जवाब से के सुब्रमण्यम केवल हैरान नहीं हुए, बहुत हैरान हुए। उनके सामने वाजपेयी का वो पुराना भाषण कौंध गया जो उन्होंने साल 1964 में संसद में दिया था और जिसमें उन्होंने न्यूक्लियर बम के पक्ष में बातें की थी। मतलब भारत के पास न्यूक्लियर बम होना चाहिए, न्यूक्लियर हथियार होना चाहिए, इसके बारे में बात की थी। के सुब्रमण्यम को ज्यादा हैरानी इसलिए भी हुई क्योंकि वाजपेयी की पार्टी जनसंघ भी न्यूक्लियर बम के पक्ष में थी। फिर वाजपेयी ने उस दिन न्यूक्लियर प्रोग्राम के खिलाफ वोट क्यों किया, ये सवाल सुब्रमण्यम साहब को परेशान कर रहा था। लगे दिनों अगले दिन ही सुब्रमण्यम साहब ने वाजपेयी जी को इस सवाल के साथ घेर लिया। जवाब में तब वाजपेयी ने कहा था कि नहीं नहीं, अभी सबसे ज्यादा जरूरी है कि पाकिस्तान को बम बनाने से रोका जाए, न कि खुद बम बनाकर खुद बम बनाने की दिशा में बढ़कर पाकिस्तान को प्रवोक किया जाए। ख्याल रखिए, वाजपेयी ये बातें बतौर विदेश मंत्री बोल रहे थे। बतौर विदेश मंत्री ही उन्होंने पीएमओ की मीटिंग में न्यूक्लियर प्रोग्राम चलाए जाने के खिलाफ वोट किया था। लेकिन इतिहास में ये भी तो दर्ज है कि साल 1998 में बतौर प्रधानमंत्री atal bihari vajpayee ने ही पोखरण में दूसरा परमाणु परीक्षण किया और वो प्रधानमंत्री atal bihari vajpayee ही थे जिनके नेतृत्व में भारत दुनिया के उन चुनिंदा देशों में गिना जाने लगा जो परमाणु हथियार संपन्न है।
परीक्षण के साथ हमने यह भी ऐलान किया कि हम परमाणु हथियारों का प्रयोग करने में पहल नहीं करेंगे, नो फर्स्ट यूज। हमने ये भी कहा कि जिनके पास परमाणु शस्त्र नहीं है, हम उनके विरुद्ध उनका उपयोग नहीं करेंगे।
पता नहीं आप इस कहानी से क्या निकाल पाए, जो भी निकाल पाए गुरु कमेंट में जरूर बताइएगा। इस कहानी को वरिष्ठ राजनीतिक पत्रकार नीरजा चौधरी जी ने अपनी हालिया किताब how prime minister decide में दर्ज किया है। ऐसी कई कहानियां किताब में हैं, कई प्रधानमंत्रियों के बारे में। पूरी कहानी का श्रेय इसी किताब और किताब की लेखिका पत्रकार नीरजा चौधरी जी को जाता है। अगर आप अंग्रेजी पढ़ सकते हैं तो ये किताब जरूर पढ़िए और राजनीति में अगर आपकी रुचि है तब तो जरूर ही आपको पढ़नी चाहिए। आज के लिए इतना ही, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये वाला वीडियो भी लंबा हो गया। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से जुड़ी जो पहली कहानी मैंने यहाँ कही थी उसको आप लोगों ने हाथों हाथ लिया गुरु। मुझे तो बिल्कुल भरोसा नहीं था, लेकिन ये उस कैरेक्टर का और जो किताबों में कहानियां दर्ज हैं उसकी ताकत है। अगली कड़ी पे मैं काम कर रहा हूँ, थोड़ा वक्त लग रहा है, आप लोग साथ बने रहिए, अपना भरोसा बनाए रखिए और थोड़ा सा इंतजार कीजिए गुरु, क्योंकि समय लगता है चीज़ों को कहने में, लिखने में। बहुत बहुत शुक्रिया।